एशिया कप का क्या है मुस्तकबिल, ये टूर्नामेंट होने जा भी रहा है या नहीं होने जा रहा, इसी हवाले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन Najam Sethi आज एक बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग करने जा रहे हैं यूएई में। और इस मीटिंग में जो है वो ACC के वाइस चेयरमैन जिनका ताल्लुक इंडिया से ही है वो भी मौजूद होंगे। इसके साथ साथ यूएई क्रिकेट बोर्ड के ऑफिशियल्स भी मौजूद होंगे और साथ साथ इसमें स्टार जो कि ब्रॉडकास्टर है उसके भी लोग शामिल होंगे। एशिया कप के हवाले से डिस्कशन होगी और कहा यह जा रहा है कि इंडिया पाकिस्तान नहीं आएगा, उन्होंने पहले ही बात कर ली है और ना ही वो हाइब्रिड मॉडल तब तस्लीम करेगा, इस पर वो डटे हुए हैं। जबकि पाकिस्तान अब अपना क्लियर मौक़िफ़ रखेगा कि अगर ये टूर्नामेंट पूरा पाकिस्तान में नहीं होता तो हाइब्रिड मॉडल पर करवाया जाए, इंडिया अपने मैचेस बाहर खेले, और अगर ये भी तस्लीम नहीं होता तो फिर पाकिस्तान एशिया कप का बायकॉट करेगा, बैक ऑफ करेगा, क्योंकि पाकिस्तान होस्ट है। अगर ऐसा हो जाता है तो भारत ने प्लान तैयार कर लिया है कि वो यूएई जिन्होंने प्रीमियर कप का फाइनल खेला था नेपाल के अगेंस्ट और नेपाल ने क्वालिफाई किया था एशिया कप के लिए, यूएई को छठी टीम लाया जाएगा एशिया कप में और वो खेलेंगे और पाकिस्तान जो है वो इस टूर्नामेंट से आउट हो जाएगा। और ये टूर्नामेंट जो है फिर Bangladesh, Srilanka या कहीं पे भी करवाया जा सकता है, या फिर यूएई में भी अगर पॉसिबिलिटी हुई क्योंकि वहाँ पर वेदर ऐसा है तो वहाँ पर भी ये टूर्नामेंट करवाया जा सकता है। जबकि पाकिस्तान को सपोर्ट मिल चुकी है अब Afghanistan और Bangladesh की। Afghanistan को पाकिस्तान ने ये बावर करवाया कि हमने आपके खिलाफ अभी सीरीज़ खेली और आपको एक फेवर दिया क्योंकि ये सीरीज़ एक्चुअली में स्केड्यूल नहीं थी। इसके साथ साथ हमने आपके साथ तीन ओडीआईज भी खेलने और Afghanistan एक्सपेक्ट कर रहा है कि शायद पाकिस्तान काबुल आ जाए अगर Afghanistan पाकिस्तान को ये फेवर दे देता है। Bangladesh भी पाकिस्तान के हक में है, लेकिन Bangladesh को एतराज़ ये था कि अगर भारत के मैचेस यूएई में होते हैं तो Bangladesh को उस गर्मी में जाके मैचेस खेलने पड़ेंगे, तो उस गर्मी पर कुछ एतराज़ था Bangladesh को। लेकिन वो इशू भी ऐसा है कि उसको सॉर्ट किया जा सकता है क्योंकि Bangladesh इनिशियली पाकिस्तान और भारत के ग्रुप में नहीं है, उसमें नेपाल है। तो Srilanka की जहां तक बात की जा रही है, Srilanka इस वक्त इंडिया की सपोर्ट में नज़र आ रहा है और Srilanka एक बड़ा क्रिकेट मुल्क है, एक बड़ी क्रिकेटिंग नेशन है, तो उनकी भी बात को कंसीडर किया जाएगा। और भारत ने जो है वो Srilanka को दो एक्स्ट्रा मैचेस की गारंटी दी है कि हम आपके साथ दो एक्स्ट्रा मैचेस खेलेंगे। और भारत का सिक्का बोलता है आजकल इंटरनेशनल क्रिकेट में, जितनी स्पॉन्सरशिप्स और डील्स उनके पास हैं, तो भारत अगर दो मैचेस Srilanka से खेलेगा तो Srilanka को मल्टी मिलियंस का फ़ायदा हो जाएगा। तो इसीलिए Srilanka ना चाहते हुए भी भारत की सपोर्ट में है। अब बात ये आ गई है कि भारत भरपूर कोशिश कर रहा है कि एशिया कप यूएई में हो या फिर Bangladesh या Srilanka में हो और पाकिस्तान इस पर मान जाए, वरना पाकिस्तान बैक ऑफ कर जाए। स्टार को भी ये गारंटी दी गई है कि हम एक तो एशिया कप करवाएंगे, अगर पाकिस्तान उसमें नहीं आता तो फिर हम आपको एक्स्ट्रा दो से तीन मैचेस वही जो Srilanka को देने हैं वो मैचेस करवाएंगे, उसमें से आप अपना रेवेन्यू जनरेट कर लीजिएगा। अब पाकिस्तान का क्या मौक़िफ़ है? पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज़, साउथ अफ्रीका और इसके साथ साथ Bangladesh, Bangladesh नहीं बल्कि जिम्बाब्वे और आयरलैंड से राब्ते शुरू कर दिए कि आप हमारे साथ सीरीज़ खेल लें। साउथ अफ्रीका का उस वक्त ऑस्ट्रेलिया का टूर चल रहा होगा, ऑस्ट्रेलिया की टीम आई हुई होगी। अब साउथ अफ्रीका उसमें से टाइम निकालता है, नहीं निकालता। सीपीएल जो है वो 24 सितंबर को एंड हो रही है और PCB मिड सितंबर की विंडो ही देख रहा है 13 सितंबर से लेके कि ये सीरीज़ खेली जाए। तो वेस्ट इंडीज़ के लिए भी मुश्किल है, अगर आप उनको एक्स्ट्रा पैसे देंगे तो वेस्ट इंडीज़ शायद जो है वो अपने प्लेयर्स को सीपीएल में से निकाले और आपके पास भेज सकता है। जहाँ तक जिम्बाब्वे और आयरलैंड की बात है, उनसे बात की जा सकती है और एक ट्राई सीरीज़ भी खेली जा सकती है। तो एशिया कप इस वक्त जो है वो बिल्कुल नहीं होते हुए नज़र आ रहा। ऑल्दो मैं तो चाह रहा था कि एशिया कप हो, मगर जो सिचुएशन अब डेवलप हो गई है, ना BCCI पीछे हटना चाह रहा है, ना PCB हटना चाह रहा है, और करंट रिपोर्ट्स यही हैं कि एशिया कप अगर हाइब्रिड मॉडल पर नहीं होगा, जो कि बिल्कुल भी नज़र होते हुए नहीं आ रहा। इसमें BCCI का भी एक ओपिनियन है कि हाइब्रिड मॉडल हमने पहले तस्लीम कर लिया था, लेकिन फिर PCB की तरफ से कुछ ऐसी बातें हुई कि अगर ये हाइब्रिड मॉडल सक्सेसफुल हो जाता है तो हम वर्ल्ड कप में भी इस हवाले से बात करेंगे। हालांकि ये बात PCB ने नहीं की थी, ये बात वसीम खान ने की थी, जिनका इस वक्त PCB से कोई ताल्लुक नहीं है, वो ICC के जनरल मैनेजर हैं। जिसके बाद Najam Sethi ने कमेंट किया था कि हम इस हवाले से सोच नहीं रहे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का डिनाइल भी आया था, ICC का भी इस पर डिनाइल आया था, लेकिन PCB ने कहा था कि ये आगे बात हो सकती है। तो BCCI उसके बाद डिफेंसिव पे चला गया कि नहीं, हम हाइब्रिड मॉडल तस्लीम नहीं करेंगे, वरना वर्ल्ड कप में भी यही बात हो जाएगी कि अगर कुछ दिन बाद ही वर्ल्ड कप है तो उसमें भी ये चीज़ कर ली जाए। जबकि PCB ये कह रहा है कि अगर हम अभी एशिया कप बाहर लेकर चले गए तो फिर चैंपियंस ट्रॉफी 2025 भी हमसे ले ली जाएगी, भारत उसमें भी यही करेगा, यही सब कुछ होगा और 2025 की मेज़बानी भी हमसे छीन ली जाएगी। तो ये पूरा एक करंट सिनेरियो बन चुका है। BCCI अपने एंगल से सोच रहा है, PCB अपने एंगल से सोच रहा है और ACC का इसमें कोई किरदार नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि Jay Shah जो है वो BCCI के भी प्रेसिडेंट है, ACC के भी प्रेसिडेंट है, फिर ACC के वाइस प्रेसिडेंट भी इंडियन है, तो इस हवाले से इंडिया को उसमें एज हासिल है। जैसे मैंने बताया, Afghanistan और Bangladesh का झुकाव पाकिस्तान की तरफ है, लेकिन Srilanka जो है जिनकी एक बड़ी से है, उनका पूरा झुकाव जो है वो भारत की तरफ है। अब देखते हैं ये ऊँट किस करवट बैठता है, लेकिन एशिया कप का इनेकाद अब थोड़ा सा खटाई में नज़र आ रहा है, या शायद पाकिस्तान के बगैर ये टूर्नामेंट हो, या फिर कुछ ऐसा हो जाए कि इस टूर्नामेंट में पाकिस्तान भी हो, बाकी टीमें भी हों और ये कहीं और खेला जाए। वेल, अब बात थोड़ा सा ये भी है ना कि भारत ने कहा था हम एक फाइव नेशन टूर्नामेंट करवाएंगे, लेकिन आपने ट्राई सीरीज़ से ज़्यादा अगर कोई भी टूर्नामेंट करवाना होता है जिससे टीम जिसमें तीन से ज़्यादा टीमें होती हैं, उसके लिए फिर ICC की आपको परमिशन लगती है, वो under the umbrella of ICC होता है। वो टूर्नामेंट कोई भी प्राइवेट कंट्री होस्ट नहीं कर सकता जो कि तीन से ज़्यादा टीम्स का हो, उसमें फिर ICC की ही से होती है, ICC के कुछ अलग रूल्स अप्लाई होते हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान बैक ऑफ कर जाता है एशिया कप से, तो उसमें यूएई को इंक्लूड करके एशिया कप भारत बड़ा इजीली करवा सकता है। तो वो इस ऑप्शन पर ज़्यादा कंसंट्रेट कर रहे हैं कि हालात ऐसे बनाए जाएं कि पाकिस्तान खुद ही बाइकआउट कर जाए। तो अब देखते हैं क्या होता है, फिर आपसे इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे।